हलो गाईज, कैसे ही आप साब मैं श्रिवांग याप सभी का स्वागत करती हूँ आपकी अपनी चैनल पर इसके नाम सोचल हीलिंग विच चाहरू आज मैं आपके लिए करने वाली हूँ आपके डिवाइन मैसेज़िस क्या है इस पर एक रीडिंग ठीक है तो चली देखते हैं आपके डिवाइन मैसेज़िस क्या है ये कुछ टॉपिक चैनल हुआ है मुझे तो चली देखते हैं आपके डिवाइन क्या आप का कुछ important मैसेज देना चाहते हैं आपकी लाइफ में अभी suddenly क्या अपडेट हुए हैं जिसकी बारे में यूनिवर्स आपको बताना चाहते हैं तो सब्सक्राइए देखते हैं आपकी जिवाइन का क्या मैसेज है आपकी लाइफ के लिए आपको दिवाइन का मैसेजस गोच सब्सक्राइब फिरीष पिस दिवाइन का सिस्क्राइब पिल् Riceट फिस और भी जिवाइनका है आपकी टरख से क्या मैसेजेस lug derecho div आप क्या गाइट करना चाहते हैं abundance that's why universe मुझे बारवा इस topic का channel दे रहे थे channel message दे रहे थे okay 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 so यहाँ पे कुछ mixed messages आएं हैं किसी के लिए move on के लिए है किसी की life में next step के लिए है किसी के लिए कुछ अलगी message है देखिए आपके divine आपको क्या message देना चाहते हैं आपके divine आपको बताना चाहती है कि आप अपने life में एक blessed person हो आप अपने life में काफी कुछ बहतर लिखवा कर लाए हैं आपके destiny बहुत ही beautiful है आप अपने life में हर तरीके के जिन्देगी के रंग देखने आप यहाँ पर आए हो आने वाले time में आप अविंडेज feel करने आप आने वाले time में काफी कुछ step by step follow करेंगे अपनी life में अगर मैं यहाँ पर देखूँ अगर आप लोग वो लोग देख रहे हैं जो की you know शादी करने वाले हैं या फिर करना चाहते हैं अपने lover के साथ में या नीच मेले जब बस शादी करना चाहते हैं तो उनके लिए good news है उनके लिए ये message है कि आपकी जिंदगी में कोई बहुत बहतरीन इंसान आने वाला है अगर आप उस इंसान को पहले से जानते हैं लेकिन कुसी के लिए आप share और नहीं है अगर आपको नहीं पता है तो तो वहाँ पर आपको एक energy feel होगी आपकी intuition जब भी आपको channel messages आना चाहेंगे तो आपको उस जगह पे तिलक जैसा जो होता है आकार वहाँ पर आपको एक energy महसूस होगी कि अंदर से एक power निकल रही है बाहर की तरह एक रोशनी आ रही है आपको वह देखेगी नहीं अंदरिश्य है लेकिन हाँ आपको feel होता है वह actual में feel होता है तो आपकी intuition आपको कुछ messages देगी उस दोहरान आप कुछ भी कर रहे हो आपको अपनी आखें बंद करनी है और आप उस channel message को सुनने की कोशिश करनी है आपने third eye chakra के through ठीक है वह actual में आपको सुनाई देगा और अगर अब तक आप नहीं समझे है तो अब गौर कीज़एगा ठीक है कुछ message कभी कभी क्या होता है क्या आप पढ़ रहे हैं आप कुछ कर रहे हैं तो अचानक से आपके कानों में कुछ सुनाई देता है आपको जैसे कि मैं अभी कुछ काम कर रहे थी तो मुझे अचानक से ये divine message सुनाई दिया ठीक है तो मैंने तुरंट उठाके अपना camera और shoot करने लग गए तो यही है कि आगर आपको इस तरीके से देखाई दिया है और इस चैनल का नंबर भी जो है टुफिल फोर है और इस का है social healing with try to ठीक है तो आपको टुफिल फोर family से त्रू कुछ connections बताता है आपको इस वक्त अपनी family में किसी particular इंसान का हो सकता है कि दिहान रटनी की जरूरत हो आपके परिवार में कोई ऐसा इंसान हो सकता है जो शायद आपके परिवार में कोई इंसान परिशान है पर बोल नहीं पा रहा है वो आप से चोटा भाई बहन हो सकते है आपके परिवार में बड़े बुजर्ग हो सकते है पाप ममी में से कोई हो सकता है कि कोई बात है जो उनको अंदर अंदर खाया जारी लेकिन वो बता नहीं पा रहे है डर है या फिर आपको परिशान नहीं करना चाहते क्या है ये पुझत आचे समझ सकते हैं लेकिन हाँ यहाँ पर आपसे कोछ छुपपाया ज़रूर जा रहा है जो बी पुझत आपको आपके फोर नंबर आपको आपके खुद की हल्थ के बारे में भी तरशाता है अगर आप चाहें तो यहाँ पर आप अपने स्ोास्ते का अच्छी से धिहान रक सकते हैं यहाँ पर आपका एक नंबर हैं यहाँ पर आपका चैन नंबर है तो pig changes और इस चीज का intuition आपको आपको धर्ड आई चक्रा करेगा ठीक है आपको messages इस बारे में आपकी intuition आपको बताएगी कि जो भी आपके life में हो रहा है वो शुब है या फिर आपके लिए भले painful है लेकिर आगे चल के काफी अच्छा outcome आपको देखने को मिलेगा बहुत अच्छा बहतर आपका पविश्य होगा तो इस बारे मुझे नहीं लगता कि आपको कोई भी दोराय रखनी चाहिए ठीक है harmony and abundance आपके life में अगर आप शार्ष चुदा देख रहे हैं तो काफी ज़दा blessed होने वाले हो कुछ ऐसे लोग देख रहे हो जो कि करियर को लेके बड़ी परेशान है तो यहां पर बोला गया है कि अपना काम एक एक वो उसके साथ करना है एक concentrate के साथ में करना है result क्या होगा यह आपको बिलकुल भी ध्यार नहीं देना है ठीक है second message जो मुझे मिल रहा है वो यह है कि अगर आपका किसी ने past में कोई particular way पे फायता उठाया आपके नोसिंस का, आपके मासूमियत का, आपको गलत बोल कर फसाया, ठीक है जूट बोल कर फसाया, जो भी है तो यहां पर वक्त आ गया है कि उस इनसान की energy को अपने अंदर से हमेशा के लिए खत्म करना है और अब और नहीं, मतलब अब आप और जो है नहीं सहिन करेंगे कुछ भी, ठीक है आप deserve करते हो harmony आप deserve करते हो love, आप deserve करते हो peace, excuse me yeah आप deserve करते हो peace, आप deserve करते हो प्यार, abundance, family अब सब कुछ, मतलब आपकी life में होगा भी, जो आप you know, universal एकफा के लाए है जो abundance है, जो आपकी life में बहतरीन वक्त है, वो आप definitely यहां पर जो है देखेंगे, आप अपने life में हर तरह के करते होगा, आप देख सकते हैं इस इनसान के यहां पे कमल है पीछे यह नन्याइंग वाला साइन है यहां rainbow है, यहां water है यहां hills है ठीक है, और सारा मतलब हर तरीके के color मतलब आपके जिम्नेगी में अब हर तरीके का सुक आप देखेंगे, अगर आपने with वक्त में financially काफी struggle देगा है प्यार को देखर लोगों से अपना बहुत अच्छे से बचाव करना है, कोशिश करें कि आपके life में अब वो कोई भी ऐसे इनसान को पेंट्री ना दें, चुकि मोलता कुछ और है, और होता कुछ और है, यानि कि उसके दो रूप होते हैं, ठीक है, एक दिखाने का कुछ और और उसके अंदर का कुछ और रूप होता है अब आपका कोशिशन हो, कि हम समझें कैसे, तो intuition किया कोड़ें आपकी energy आपको बता देगी, कही न कहीं जैसे आप उस इनसान को देखें, आपकी energy कही रही हैं, और वो इंसान बार बार आपके दिमाग में आता है, और आप move on नहीं कर पा रहे हैं, तो आपको यहाँ पर advice दी जा रही है, कि आप यहाँ पर control करें अपने mind पर, ना कि खुद control हो जाए अपने mind की under में, अगर आप अपने mind को control कर लेंगे, तो यह आपके लिए काफी ज़दर beneficials रहेंगे ठीक है, कोई भी बाहर का इंसान आपकी दिमाग, आपको बुरा feel नहीं करवा सकता आपके अंदर कोई negative बाते नहीं भर सकता, कोई भी आपको यह नहीं बोसकता कि अरे, तुमारे partner को आपने वहाँ देखा था, यहाँ देखा था, कोई भी कज़ गलत आपको बता नहीं पाएगा, क्योंकि आपकी intention पहले आपको सब कुछ गाइड कर देगी, कि बटा इस इंसान की intention तो में देकर ठीक रही है, control करना है आपको अपने खुद की negative mind पर, क्योंकि यहाँ पर हो सकता है कि कोई आपको misguide करने के कोशिश कर सकता है इसलिए, control करें अपने negative mind पर आपको खुद का mind आपको misguide कर सकता है, like you know कोई भी, कोई पोस्ट पोस्ट की आपके partner ने picture, कोई भी post बगेरा upload की तो आपको यह लगेगा, अरे, इतनी romantic pictures, हम दोनों को तो लड़ाई चल रही है, किस के लिए डाल रहा है, बले वो आपी के लिए हो लेकिन आपको negative mind आपको गलत वे पर लेके जाएगा, इसलिए मैं कह दिए कि अपने mind पर थोड़ा control करें ओके चलिए और cards देखते हैं same tag से हम और cards भी upload करते हैं और क्या messages देना चाहते हैं यह लिए आपको excuse us please divine अब और क्या guide करना चाहते हैं please divine please divine please divine बताएं यहाँ पर कोई आपका hidden enemy है I don't know कौन है लेकिन आपके मुझे channel message मिट रहा है जो बहुत जल्दी आपको धोका देने वाला है अभी सतर्क हो जाएं ठीक है, है कोई hidden enemy है कोई, तो है बहुत जल्दी आपको पता चल रहाएग और अपर आप मुझे बताएंगे मुझे पता है अच सिर्ट झाट सिर्ट प्रिजिव कोई निल्यों झानव निल्दी लीभन से सिर्ट रहाँà, बाभ्यों उल्भर इनक का झाल्दी झाल्स्ट उल्यों ażा के सिर्ट why is guilt here universe why is guilt here as I already told you guys friendliness completion okay आप मैंसे कुछ लोगों को dreams आ सकते हैं यहाँ पर जहाँ पर आपके dreams में आपको कुछ important messages आपके universe के तरह से transfer किये जाएंगे ठीक है सबसे पहले तो यहाँ पर जैसे कि मैंने भी कुछ जिर पहले कहा कि कोई है कोई third person जो आपके आपको गलत advice दे सकता है आपके relationship को लेकर आपके खुद की opinion को लेकर आपके खुद की self को लेकर कोई इंसान है जो आपको गलत रासा दिखा सकता है अब ऐसे मैं आपको क्या करना है फिर से भाही दोर आओंगी कि अपने intention पर trust करना है अपने creator खुद बनना है अपनी life में खुद अपनी energies को follow करना है किसी बाहर के इंसान का आपको influence अपनी life में entry किसी को भी अपने life में entry नहीं देनी है क्यों नहीं देनी है योगि वो इंसान की intention आपकी life में कहीं नहीं ठीक नहीं है ठीक है अगर आप अपने universe, अपने divine अपने energies पर, अपने internal work पर अच्छे से काम करते हैं तो आपको trust रखते हुए अगे बढ़ना है और यकीन माने अगर आप इस तरीके से काम करते हैं तो आपके life में abundance यानि कि बहुत सारा लक्ष्मी की किरता आपको दिखाई देगी ठीक है आपको अपने life में कुछ ऐसा गरना है जो शाद आपने कभी try नहीं किया अब मैं ये नहीं कह रही हूँ कि आप जाके अपने partner से intimate हो जाए No, I'm not talking about like this Actually, मैं बात कर रही हूँ कुछ इस तरह की energy की अगर आप कहीं पर किसी strangers जगापे नहीं गए है किसी आपने कभी stranger से बात नहीं की है आप कहीं अलग जगापे नहीं जाते है आप कहीं ऐसी जगापे नहीं जाते है मतलब कुछ ऐसा नहीं करते है जो आपके comfort zone को से बाहर हो यहाँ मैं पता नहीं क्यों मैं चैनल message मिल रहा है कि आप कुछ ऐसा create करे हैं जो किसी नहीं नहीं किया हूँ कुछ यो नहीं कुछ बड़ा कुछ हटके ठीक है तो वो आपको अलग ही वेपे लेकर जाएगा आपको बहुत ही अलग जगा पर आपको popular करेगा आपको मजबूत इंसान बनाएगा आपको अप अंदर से काफ़े strong होगे और मैं feel कर पा रही हूँ गाइस कि आपकी राइफ में ऐसा दिना आएगा जहां पर आप हर रोज celebration किया करोगे फिर भी आपके पास कोई कमी नहीं हुआ करेगी पैसो की, सहुरत की, इजज़त की परिवार की, प्यार की, कभी कमी नहीं रहेगी लेकर इस वक्त यह जो वक्त है ना आपका जब भी आप इस ट्वीडियो को दिख रहेए यह आपके लिए थोड़ा सा struggle वाला टाइम रहेगा अब ऐसे में आपको थोड़ा सा अपने उपर अपने divine क्यूपट त्रस्ट रखना होगा कोई भी चीज जब अच्छी होती है तो थोड़ा देर से मिलती है लेकिन मिलती जरूर है ठीक है ऐसा नहीं है कि वो मिलती नहीं है मिलती जरूर है लेकिन थोड़ा वक्त लेती है कोई अच्छी चीज ठीक है तब तक आप अपने आपको उसके लाइक बना लें तब तक आप अपने आपको काफी अच्छे इंसान बना लें एक मजबूत इंसान बना लें जो किसी बाहर के इंसान से कफी अफेक्ट ना हो कभी आपके लाइफ किसी और के वज़़ से यूनो वो वन ना बने एकलौते ओनर हो, आप चाहो तो अपनी लाइव में वो सब कर सकते हो, जो इनसान सोचते मातर है, ठीक है, और यहाँ पर अपने हर फ्रेंड्स पर भरूसा ना करें, विकास यहाँ पर यह है, ठीक है, सेलिबरेशन है, फ्रेंड्ली लिस है, तो कुछ-कुछ किसी किसी के फ्र इनस मिलती है, और फिर उसके बाद जो है हम, आगे बढ़ेंगे, विस्टिवान हमें बताइं, अब क्या गारी करने चाहते हैं, फूल, फूल इस वालट एक सी भी आया था, इस अफ सौर्स, जस दिस दिन का, इस कार नी चेकर क्या है, इस अफ सौर्स, फूल, इस वालट सी आधा, इस वालट सी नी आधा, इस आधा, इस वालट सीटीज़ दिस कारव क्या इस वालट साथ है, को अपने आने वाले future पर या फिर अपने जिस भी अगर आप किसी से deal कर रहे हैं तो कुछ लोगों को यहाँ पे अपने partner पर शक है अपने तुकों को जबदस्ती किसे फिट नहीं करना है अपने तर्कों को अपने पास रखना है और किसी भी इंसान पर उसको जबदस्ती तो अपने की कोशिश नहीं करनी है Ace of Cups यहाँ पर है तो Ace of Cups बताता है कि आपको true love मिलेगा अपनी life में और जिससे भी आप चाहते हो वो इंसान आपको मिल सकता है आगे चलके Night of Cups है तो आपको अपनी life में कोई proposal मिलेगा चाहे वो job का हो चाहे वो love life को लेके हो चाहे marriage life को लेके हो हाँ अगर आप merit देख रहे हैं तो में भी होते हैं किसी किसी के लिए यहाँ पर pregnancy की कोई को news मिल सकती है ठीक कोज यहाँ पर six of cups भी है हो सकता है कि आप आने वाले टाइम में कुछ समय में आप कोई puppy adopt करें कोई किसी बितरा का कोई भी परशुव आप adopt कर सकते हैं और वो आपके लिए काफी lucky थाबित होगा ठीक है आपकी अगर शादी होने वाली है तो वो काफी traditional style में होगी next होने वाला है उसमें आपको बहुत अच्छा एक तरीके से अपनी life को जीने का मौका मिलेगा बहुत नएने experience आप फेस करेंगे अपनी life में action में काफी ने experience फेस करेंगे ठीक है और आपकी intuition काफी तेज होने वाली है because यहाँ पर आज की reading intuition पर काफी दादा focused है तो आप में तो यह थी आपकी आज की reading पसंदा है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें मेरे सब्सक्राइब जरूर करें लिंक आपको description बॉक्स में मिल चाहेगी मिलती हूँ आप सक्व अगली बीटर में बाही टेकल लग दोल काइस